नमस्क hell आपका स्वागत ईशियान एजिनिया में आपके साथ मैं हरिद्वार हर की पोड़ी पर आने वाले शद्धालू इन दिनों मा गंगा में आस्ता की डुपकी नहीं लगा पा रहे हैं कुछ शद्धालू तो बिनास्तान के ही वापस लोड रहे हैं जिसे शद्दालू और तीत पुरोहितों में काफी आक्रोश है दरसल यूपी से चाईवाग ने गंग नहर की सफाई के लिए 20 दिन तक हरकी पोड़ी पर पानी की सप्टाई बहुत कम कर दी है ऐसे में गंगा में आस्ता की डुपकी लगाने वाले शद्दालू को दिक्कते जिनली पड़ रही है पानी की मात्रा बहुत कम होने की वज़ा से शद्दालू ठीक से इसनान नहीं कर पा रहे हैं इसनान तो दूर ठीक से शद्धालू आच्छमन भी नहीं कर पा रहे हैं। इतना ही नहीं अस्तिव सरजन में भी दिक्कते आ रही है। बताया जा रहा है कि सिस्तिती दिवाली तक रहने वाली है। 20 दिन तक गंग नहर की सफाई और मरमत का काम चलेगा। इसलिए यूपी से चाईवभाग ने गंग नहर में पानी की सप्लाई बहुत कम कर दी है। उद्धर दूर राज से आने वाले शद्धालू का कहना है कि उन्हें इस बात की जानकारी नहीं थी। कि गंगा नदी में पानी नहीं है। ऐसी स्थिती में श्रद्दालू काफी परेशान और मायूस भी हैं क्योंकि दूर दरा से बड़ी संख्या में हरिद्वार श्रद्दालू मा गंगा में आस्ता की डुपकी लगाने आते हैं लेकिन जब अरिद्वार हर्की पोड़ी पहुच रहे हैं तो पानी न होने की वज़ा से मायूस नजर आ रहे हैं उत्र तिर्थ पुरोहितों ने युपी सिचाई विभाग से हर्की पेडी गंगा नदी में पानी की मात्रा बढ़ाने की मांग रखी है उनका कहना है कि उत्र प्रदे सिचाई वभाग के अधिकारियों से इस सम्मंद में बात की गई है और यदि नोंने पानी की मात्रा नहीं बढ़ा ही तो तिर्थ पुरोहितों को आगे की रणनीती पर विचार करना होगा महीं जो शद्दाल उस्टान करने आ रहे हैं वे भी मायूस हैं उनका कहना है कि गंगा नदी में डुपकी नहीं लगा पा रहे हैं और नहीं अस्तिव सर्जन हो पा रहा है इसी के साथ बने रहे हैं इस इन्जा के साथ